नमस्कार दोस्तों, एक समय की बात है, एक राज्य में एक राजा राज करता था। वह राजा बहुत ही शक्तिशाली, बुद्धिमान और चालाक था। राजा अपनी शक्ति पर गर्व था, लेकिन राजा बहुत ही दयालु भी था और न्यायप्रिय भी था। लेकिन राजा की एक कमजोरी थी, वह अपनी रानी को कम बुद्धिमान समझता था। हालाँकि रानी भी चतुर और बुद्धिमान थी, लेकिन राजा हमेशा उसकी सुंदरता की बड़ाई करता था, उसकी बुद्धिमत्ता को कभी भी नहीं समझता था। एक दिन राजा को एक युद्ध में जाना पड़ा। राजा युद्ध जीतकर जब आ रहा था तो रास्ते में राजा को एक साधु मिले। साधु ने राजा से कहा, अगर आप आपके राज्य को और भी बढ़ाना चाहते हो तो आपको आपकी रानी को राजा बनाना पड़ेगा। राना राजा ने पहले तो हंसने लगा और कहा, रानी सुंदर है, बुद्धिमान नहीं है। लेकिन साधु ने कहा, आप उसे राजा बनाओगे तो आपका राज्य और भी बड़ा हो जाएगा। एक दिन रानी ने अपने पति राजा से कहा कि उसे राजा बनने का अवसर दिया जाए। राजा ने हंसते हुए कहा, यह असंभव है, तुम बुद्धिमान नहीं हो, ओनली सुंदर हो, आपको रानी नहीं बनाना चाहिए। राजा ने उसे हंसते हुए कहा कि आप अगर हमारी समस्या का समाधान कर देंगे तो आपको राजा बना दिया जाएगा। राजा ने कहा, पास के गांव में एक भेड़िया का आतंक है, आप उससे गांव वालों को छुटकारा दिलाइए। रानी ने कहा, ये तो बहुत ही आसान है। रानी गांव में जाकर गांव के बच्चों से और युवाओं को इकट्ठा किया और कहा, हम सबको मिलकर इस समस्या का समाधान करना होगा। रानी ने गांव के बच्चों से कहा, जब भी भेड़िया आए आप चिल्लाना शुरू कर देना, और युवाओं से कहा, जब भी भेड़िया आए आप ढोल नगाड़े बजाना शुरू कर देना। जब भेड़िया आया तो लोगों ने ऐसा ही किया। ये सब देखकर भेड़िया गांव छोड़कर चला गया। गांव वालों ने खुश होकर रानी को धन्यवाद दिया। राजा ने अपनी रानी की बुद्धिमत्ता को पास होने के बाद राजा ने रानी को राजा बना दिया और इस तरह दोनों खुश होकर अपने राज्य को और विस्तार करने लगे। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी कहानी? अच्छा लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।